नमस्कार and welcome you all at Indo Pathshala. आज का टॉपिक है हमारे पास Blue Flag Certification. हाल ही में रिसेंटली ये न्यूज़ देखी थी अखबारों में, जिसमें बोला गया है कि भारत में अ, दो एक्स्ट्रा आपके बीचेस को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट दिया गया है, जो कि आपको इंडिकेट करता है विश्व स्तर पर मान्यता प्राप्त अंतर्राष्ट्रीय इको लेबल से। यानी कि इनको ये जो सारे बीच हैं ये एनवायरमेंटली बहुत ही ज़्यादा सस्टेनेबल हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सर्टिफिकेट है जिसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले आपको जो याद रखना है वो ये है कि भारत में अब टोटल 12 बीचेस ऐसे हैं जिनको इंटरनेशनली, इंटरनेशनली लेवल पर ये Blue Flag Certification दिए गए हैं। ये जो दो बीच हैं ये हैं आपके मिनिकॉय थुंडी बीच और इसके साथ ही आपका एक और है कदमत बीच। ये दोनों ही लक्षद्वीप में हैं। मैं अभी आपको मैप के थ्रू इसमें आगे समझा दूंगा कहाँ कहाँ है, तो आपको याद हो जाएगा। पूरी लिस्टिंग है तो कोई भी क्वेश्चन आपका छूटेगा नहीं अगर इस पे क्वेश्चन बनता है तो, जो कि मुझे लगता है बनना चाहिए। इंपॉर्टेंट है, अक्सर पहले ऐसे क्वेश्चन पीसीएस लेवल पे बनते ही हैं और एसएससी भी अपना लेवल बढ़ा रहा है तो आपको इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। फिलहाल बात बढ़ाते हैं आगे। Blue Flag Certification, इसको जो अवॉर्डेड बाय, इसको जो दिया जाता है वो मेन संस्था का नाम याद रखना है एफ ई ई, ठीक है। फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंटल एजुकेशन, ये इसकी फुल फॉर्म है, इसको आपको याद रखना है। ये एक नॉन प्रॉफिटेबल इंस्टीट्यूट है जो ये संस्था जो ये अवार्ड देती है, ठीक है। इसका जो मिशन है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मिशन के तौर पे आपको याद रखना है, ये प्रमोट करता है sustainability in the tourism sector through environmental education, environmental protection and other sustainable development practices. All are connected to the beach. यहाँ यानी कि आपके जो बीच के आसपास है वहाँ पे लोगों को जानकारी देना ताकि पोल्यूशन ना फैले। और बहुत सारे क्राइटेरिया हैं जो कि आपको उस लेवल पे याद नहीं रखने हैं। मेनली ये समझ लीजिए जो आपके बीच है ना उनमें साफ़ सफाई कैसे रखी जाए, टॉयलेट को कितनी दूर बनाया जाए, या फिर यहाँ पे आसपास कोई घटना हो जाए, कोई मतलब कोई ऐसी दुर्घटना हो जाए जहाँ पे लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं या कुछ और है, तो जो आपके जो प्रायर लेवल पे उनकी जांच करने के लिए थोड़ा छोटा सा हॉस्पिटल टाइप बनाया जाएगा, वो कहाँ पे कितनी दूर बनेगा, क्या क्या फैसिलिटीज़ हैं, ये सारी Blue Flag Certification को देखते हुए दी जाती हैं। सेफ्टी के लेवल क्या हैं, अगर कोई डूब रहा है तो उसको बचाने के लिए क्या क्या आपके प्रोसीजर हैं, आपके पास क्या क्या इक्विपमेंट अवेलेबल हैं, वो सारी चीज़ें इसमें देखी जाती हैं। इसके साथ ही भारत में ऐसे टोटल 12 बीचेस हो गए हैं जहाँ पे वो सारे क्राइटेरिया उनको पूरा करते हैं और उनको ये सर्टिफिकेट दिया गया है बाय एफ ई ई। यहीं से क्वेश्चन बनेगा, जो सारा था वो तो आपका फाउंडेशन में बना रहा था बता करके कि असल में है क्या, ठीक है। डेनमार्क की संस्था है, आपको ये भी याद रखना है। परमिशन क्या आ गया आपको समझ में आ गया होगा। जो इस बार दिया गया है ये दिया जाता है आपका मेनली दिया जाता है बीचेस को, इसके साथ ही मरीन्स को और बोटिंग टूरिज्म को भी दिया जाता है उनके ऑपरेटर्स को, ताकि वो काम करते हुए इन सारी चीज़ों को, इन सारे क्राइटेरिया को ध्यान में रखें।
फिलहाल आगे देखिए इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या क्या है। अवार्ड जो है वो बेस करता है आपका compliance of four main categories. यहाँ पे फोर मेन कैटेगरी हैं जो इस पे जिसके थ्रू आपको ये अवार्ड दिया जाता है। पहला है आपका एनवायरमेंटल एजुकेशन एंड इंफॉर्मेशन, इसके साथ ही वाटर की क्वालिटी क्या है, एनवायरमेंटल मैनेजमेंट कैसा है आपका, जो मैंने आपको पूरा प्रोसेस बताया, सेफ्टी और सर्विसेज क्या क्या हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखी जाती हैं। मेन ये फोर आपको याद रखनी ही है, ठीक है। इसके साथ ही एक हुआ था कन्वेंशन को कहते हैं आबिदजान कन्वेंशन। ये हुआ था आपका पॉइंट नोइरे कांगो में हुआ था, जो कि इतना ज़रूरी अब नहीं है क्योंकि पुरानी बात हो गई है। आबिजान कन्वेंशन का जो उद्देश्य था वो था आपका वेस्टर्न और मिडिल अफ्रीका का जो अटलांटिक तट है वहाँ पे समुद्री और तटीय पर्यावरण का संरक्षण करना, उसका प्रबंधन और मैनेजमेंट करना, ठीक है, ये इसके सहयोग करने का उद्देश्य था। इसके साथ ही जो इसका मिशन था to protect development Abidjan convention area resource benefit well being of its people. जो इसका मिशन था उसमें मेनली बात यही कही गई है जो यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये अपने लोगों को लाभ और कल्याण के लिए किस तरह से आबिजान कन्वेंशन है वो संसाधनों की रक्षा करेगा, संरक्षण करेगा, उसका विकास करेगा। ये सारी चीज़ें यहाँ पे आबिजान कन्वेंशन में कही गई हैं, तो उसको आपको याद रखना है। तो इसके आगे देखिए, ये हैं आपके currently there are twelve blue flag beaches in India, जो कि मैंने आपको मेंशन किए थे। सबसे पहले इनकी लिस्टिंग को देख लीजिए, फिर मैं आप दिखाता हूँ। ईडन बीच ये मिलेगा आपको पुडुचेरी में। फिर एक है आपका ये घोगला बीच, ये मिलेगा आपको दीव में। इसके साथ ही आपका आता है एक गोल्डन बीच, ये मिलेगा आपको उड़ीसा में। कप्पड़ बीच मिलेगा केरला में। कासरकोड बीच ये मिलेगा कर्नाटका में। कोवलम बीच तमिलनाडु। पुडुबिद्री बीच ये मिलेगा कर्नाटका में। राधानगर बीच मिलता है आपको अंडमान एंड निकोबार में। ऋषिकोंडा बीच मिलता है आंध्र प्रदेश में। शिवराजपुर बीच गुजरात। मिनिकॉय थुंडी बीच दोनों ही लक्षद्वीप में हैं और यही रिसेंटली एडेड हैं, तो इन पे आपको विशेष नज़र अपनी रखनी है, बिल्कुल शार्प नज़र रखनी है। इसके साथ ही एक है आपका कदमत बीच लक्षद्वीप, ये दोनों ही हो गए, तो इनको आपको याद रखना है। ये आपके 12 blue flag beaches हैं इंडिया के अंदर। यहाँ पे आप इनको मैप के थ्रू देख सकते हैं, वही सारी चीज़ें हैं किस तरह से आपको देखना है। गुजरात में शिवराजपुर और कोवलम बीच तमिलनाडु, ईडन बीच भी आपका पुडुचेरी में, राधानगर अंडमान निकोबार आइलैंड, ठीक है। इनको आप देखिए और समझिए। अब सबसे पहले इनको एमसीक्यू के थ्रू याद कर लेते हैं ताकि एक इमेजिनरी व्यू आपको मिल जाए, ठीक है। How many blue flag beaches are there in India? तो total this is the answer, आपको पता ही है 12 बीचेस हैं हो गए हमारे पास। Which is the newest blue flag beach on India? तो भारत में सबसे नया ब्लू फ्लैग है आपका, जो कि अभी रिसेंटली दोनों ऐड हुए हैं, कदमत और थुंडी बीच, और ये दोनों ही लक्षद्वीप में हैं, ठीक है। ये दोनों ही लक्षद्वीप में हैं और रिसेंटली 26 अक्टूबर 22 2022 को इनको ऐड किया गया है।
तो ये था आपका टोटल। इसके अलावा blue flag programme is operated by which of the following organisations. तो इसकी जो ऑर्गेनाइजेशन है वो हमने शुरू में देखी थी, वो है आपकी foundation of environmental education F E E, याद रखना है आपको। इसका हेडक्वार्टर है कोपेनहेगन डेनमार्क में। नेक्स्ट है which of the following beach does not have blue flag certification. Kasaragod Karnataka, Rushikonda Andhra Pradesh, Shivrajpur Gujarat, Varkala Kerala. तो इसका आंसर है केरला में वर्कला नहीं मिलता। कप्पड़ था, C K A double P A D, Kappad, Kappad था आपका केरला में, ना कि वर्कला। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है Eden beach is located in which state और यूटी। तो ईडन बीच मिलता है आपको पुडुचेरी में। नेक्स्ट है which of the following convention is related to marine and coastal environment. ये सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से याद हो जानी चाहिए। अब दोबारा आप मुझसे पढ़ो या फिर किसी और से भी, तो चीज़ें आपको क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए। तो A is the answer, Abidjan convention COP thirteen nineteen eighty four में ये इम्प्लीमेंट कर दिया गया था, इसको एग्जीक्यूट कर दिया गया था। तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके साथ ही कुछ और हैं आपका वियना कन्वेंशन की अगर हम बात करते हैं तो ये आपको प्रोटेक्शन देता है ओजोन लेयर, यानी कि वियना कन्वेंशन संबंधित है आपका ओजोन लेयर से। इसके साथ ही मीनामाता कन्वेंशन मरकरी से संबंधित है। रोटरडैम कन्वेंशन है आपका केमिकल, हजार्डियस केमिकल केमिकल्स जो होते हैं उनको इंटरनेशनल ट्रेड में किस तरह से कंट्रोल किया जाए, इसलिए आपका है रोटरडैम कन्वेंशन। तो ये था आपका टोटल इसके बारे में। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following is not included in the category of criteria of awarding blue flag certification. तो क्राइटेरिया में कौन सा हमारे पास नहीं है, तो safety and services, environmental management, water quality, ये तीनों हैं। So D is the answer. Trans boundary air pollution इसमें कंसीडर नहीं किया जाता। तो वो चार हैं जो मैंने अभी पीछे आपको बताए थे, इन चारों को आप देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, Ghoghla beach is located in which state और यूटी। तो ये आता है आपका ऑप्शन ए, दीव में। Which of the following beach is situated in Odisha. तो उड़ीसा में मिलता है आपको गोल्डन बीच। इसके अलावा यहाँ पे क्वेश्चन देख लीजिए, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, how many blue flag beaches are there in the world. तो टोटल वर्ल्ड में है आपके 4831 blue flag beaches. इसके साथ ही देर और टोटल सारे बीच ही नहीं है, उसमें आपको कुछ मरीन भी मिलेंगे, टूरिज्म बोट्स भी मिलेंगे, तो ये भी आपको याद रखना है। और ये टोटल कंट्री, जो टोटल कंट्री है आपकी 50 कंट्रीज़ में 4831 बीचेस हैं जो कि Blue Flag Certification के साथ अपना काम कर रहे हैं। तो अगला क्वेश्चन है, which Indian state has the most number of blue flag certified beaches in India. तो सबसे ज़्यादा मिलेंगे आपको, यानी कि ए और बी, कर्नाटका और उड़ीसा में ही दोनों हैं। तो दोनों में मिलाकर के आपके चार blue flag certificate certified beaches हैं, ठीक है, और दोनों में दो दो हैं, यानी कि दो कर्नाटका में और दो लक्षद्वीप में, ठीक है। ये था आपका वीडियो, यहाँ पे इस वीडियो का एंड होता है। होप सो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। Thank you.